मैं लाइव हो गया हूँ। Ready with tea and breakfast, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Mishra और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल OLIVEBOARD पर। SSC Exams के लिए हम लोग यहां पर तैयारी करते हैं। फिलहाल ऑल वन डे एग्जाम के लिए हम लोग यहां पर तैयारी करते हैं। एसएससी एग्जाम जरूर लिखा हुआ है। फिलहाल तारीख है 24 नवंबर और आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs आप सभी के सामने हाजिर हैं। सुबह थोड़ा आ, पता नहीं क्या प्रॉब्लम था, मतलब सुबह उठने में थोड़ा ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है आंख में कि वो थोड़ा सा खुलने में दिक्कत कर रही है। आ, मैंने दवा वगैरह ले ली है, वो ठीक हो जाएगा। तो मैंने कहा चलो आज छुट्टी का दिन है तो आज आराम से पढ़ा देंगे आपको, बाद में ट्राई कर लेंगे। तो इसलिए आज आपका Current Affairs 10 बजे आ रहा है, अदरवाइज कल से ये Current Affairs सुबह 7 बजे ही आने लगेगा। उसमें उसके लिए उसमें टाइमिंग में कोई चेंज नहीं है। आइए देख लेते हैं आज के हमारे हेडलाइंस क्या हैं। आज के हमारे सबसे पहले हेडलाइंस में है कि आपको रीजनिंग बाय Rahul Mishra के नाम से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, ताकि किसी भी तरह की पीडीएफ और वो सारी चीजें आपको वहां पर मिलते बने। ठीक है, आगे चलते हैं। हेडलाइंस की बात करें तो एल सल्वाडोर में बनेगी दुनिया की पहली बिटकॉइन सिटी। बुल्गारिया राष्ट्रपति रुमेन रादेव ने एक बार फिर से राष्ट्रपति पद का चुनाव जीत लिया है। राष्ट्रपति ने 2 कीर्ति चक्र, एक वीर चक्र और एक 10 शौर्य चक्र प्रदान किए। Tata literature life time achievement award अभी हाल ही में अनीता दी को दिया गया। आंध्र प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य का पुरस्कार दिया गया है वर्ल्ड फिशरीज डे के अवसर पर, यानी विश्व मात्स्यिकी दिवस के अवसर पर। तात्या मामा रेलवे स्टेशन का नाम कर दिया जाएगा, मतलब पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम तात्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया जाएगा। 22 नवंबर को बच्चों के लिए लॉन्च हुई भारत की पहली virtual science lab. CSIR programme है ये, जिज्ञासा के अंतर्गत जितेंद्र सिंह जी ने इसको लॉन्च किया है। तमिलनाडु ने जीता है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021। रेल मंत्री ने भारत गौरव ट्रेन शुरू करने की घोषणा की। अश्विनी वैष्णव आपको दिखाई दे रहे हैं इसमें। नीति आयोग ने जारी किया एसडीजी अर्बन इंडेक्स और डैशबोर्ड। कई राज्य टॉप पर, कई जिले टॉप पर, तो इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। फिलहाल कर लेते हैं प्रीवियस डे रिवीजन, यानी कि कल हमने क्या पढ़ा था। हाल ही में किस देश ने गाओफेन 1103 नाम का एक नया उपग्रह लॉन्च किया है? तो यह है अपना चाइना, आपका हमारा सबका चाइना। इंडियन प्रीमियर लीग कब भारत में खेला जाएगा? तो 2022 का जो 15वां संस्करण है वो आपका भारत में खेला जाएगा। 21 नवंबर 2021 को Uganda para badminton international event में भारतीय दल ने कितने पदक जीते हैं? तो भारतीय दल ने वहां पर 47 पदक जीत लिए।
एवरीथिंग इज फाइन, आवाज आ रही है आपको? Now good, okay. Share करते हैं वीडियो को। 21 नवंबर 2021 को Qatar formula one grand prix का खिताब किसने जीता है? लुइस हैमिल्टन, मर्सिडीज के ड्राइवर हैं। हाल ही में ट्यूरिन में आयोजित एटीपी फाइनल का ताज किसने जीता है? तो एटीपी फाइनल जीता है जर्मनी के अलेक्जेंडर जेरेव ने। फाइनल में दानिल मेदवेदेव जो कि रशिया के हैं उनको हराया। हाल ही में उपन्यास हेल ऑफ ए बुक के लिए कथा साहित्य के लिए राष्ट्रीय पुस्तक पुरस्कार किसने जीता है? जैसन मोट ने। National book award, national book award USA द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च साहित्य सम्मान है और ये जीता है जैसन मोट ने हेल ऑफ ए बुक के लिए। 21 नवंबर 2021 को आईसीसी के अंतरिम मुख्य अधिकारी से किसे सीईओ नियुक्त कर दिया गया है? तो जेफ एलार्डिस जो है वो कंप्लीटली अब सीईओ बना दिए गए हैं। मनु साहनी की जगह ली है इन्होंने। पीयूष गोयल ने मोइरंग में एक हथकरघा गांव की स्थापना की है। ये मोइरंग किस कहां पर है? तो मोइरंग जो है ये आपका मणिपुर में है। मोइरंग आपका कहां पर है? मणिपुर में। विश्व बाल दिवस पर बच्चों के अधिकारों की रक्षा के लिए असम पुलिस विभाग ने कौन सा अभियान चलाया? गोज ब्लू, गोज ब्लू अभियान चलाया है। जितने भी उनके सरकारी दफ्तर थे, जितने भी इमारतें थी, उन सभी को ब्लू कलर की लाइट से रंगा गया। इडुकी में इदमालकुडी कॉलोनी में वन क्षेत्र में एक नई पौधों की प्रजाति को किस जनजाति के नाम पर रखा गया है? तो दैट इज द मुथुवर जनजाति। सही उत्तर होगा मुथुवर जनजाति। गृह मंत्रालय ने किस पुलिस स्टेशन को सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का दर्जा दिया है? तो सदर बाजार पुलिस स्टेशन जो है उसको सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का दर्जा दिया गया है। भाई शेयर करते रहो। और अब बारी है आज के Current Affairs करने की। आज के Current Affairs में सबसे पहली जानकारी, हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला बिटकॉइन सिटी बनाने की योजना की घोषणा की है? एल सल्वाडोर के ऊपर देखा जाए तो आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का काफी कर्जा है और ऐसी स्थिति में नायब बुकेले जो कि एल सल्वाडोर के राष्ट्रपति हैं, वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द किसी भी तरीके से इस कर्जे को उतारा जाए और देश आगे बढ़ सके। ऐसी स्थिति में उन्हें बिटकॉइन एक रास्ता नजर आ रहा है, जहां आईएमएफ की चेतावनी के बावजूद वो बिटकॉइन को लीगल टेंडर घोषित कर चुके हैं। यानी कि बिटकॉइन को मुद्रा के रूप में अपनाने वाला जो पहला देश है वो एल सल्वाडोर है। एल सल्वाडोर की राजधानी सैन सल्वाडोर है। राष्ट्रपति नायब बुकेले है। नायब बुकेले जो है वो बिटकॉइन की हर जगह आपको तारीफ करते हुए मिल जाएंगे, लेकिन दिक्कत यह है कि बिटकॉइन जो है ये क्रिप्टो करेंसी है, इसका कहीं पर भी कोई भौतिक स्वरूप नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर्स में उपलब्ध होती है, एक नंबर्स के फॉर्म में उपलब्ध होती है। क्रिप्टो करेंसी इसे आभासी मुद्रा कहा जाता है, जो अपने साथ ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का प्रयोग करता है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी होती है जो एक साथ कई सर्वर पर काम कर रही होती है और ऐसे में इस तरीके का आप समझ लीजिए कि जब भी आपको कहीं पर मकान खरीदना है या जमीन खरीदनी है तो उसके दो तरीके हो सकते हैं। पहला तो कोई रजिस्ट्री ऑफिस हो, जिसमें आप जाएं और जिससे आप खरीद रहे हैं और जिससे आप बेच रहे हैं उसके बीच में और आपके बीच में एक रजिस्ट्री हो जाए। रजिस्ट्री मतलब कि एक कागज पत्तर असाइन हो जाए। दूसरा तरीका यह है कि मान लीजिए जैसे गांव देहात में पहले हुआ करता था, जैसे आज की डेट में हमारे शादी के जो विवाह बंधन होते हैं आज भी हमारे उसी तरीके से होते हैं कि भाई चार छह लोग इकट्ठा कर लो, उनके बीच में फंक्शन करा दो, दो लोगों की शादी करा दो, कोई कागजी कार्रवाई की जरूरत नहीं है। सेम वैसे ही यहां पर भी है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इसी टेक्नोलॉजी पे काम करती है कि जब भी कोई व्यक्ति किसी को ट्रांजैक्ट करता है या भी कोई व्यक्ति किसी को पैसे भेजता है या पैसे ट्रांसफर करता है तो वो सिर्फ एक कंप्यूटर पर उसकी जानकारी स्टोर नहीं होती, उस ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से जुड़े सभी कंप्यूटर पर उसकी जानकारी स्टोर हो जाती है। ऐसी स्थिति में किसी भी तरीके के एक मीडिएटर की आवश्यकता नहीं है जो आपके ट्रांजैक्शन को वैलिड ठहराए, क्योंकि जब ट्रांजैक्शन सबके सामने हुआ है मतलब हुआ है, क्योंकि अगर चेंज होना होगा तो एक जगह चेंज करने से वो ट्रांजैक्शन मिटेगा नहीं। तो इसलिए इसको थोड़ा सा सिक्योर भी माना जाता है। और दुनिया पूरी जो है वो क्रिप्टो करेंसी के रूप में इसलिए पागल है, क्यों? क्योंकि क्रिप्टो करेंसी जैसे भारत का जो रुपया है वो भारत में ही चलेगा, नेपाल में भी चल जाएगा, इवन थोड़ा सा भूटान में भी चल जाएगा, लेकिन अगर आप ये रुपया लेकर अमेरिका चले जाएंगे तो वहां ये रुपया नहीं चलेगा। लेकिन क्रिप्टो करेंसी यहां पे भी चलेगी और वहां पे भी चलेगी। तो ऐसी स्थिति में लोग क्या कर रहे हैं, अपने पैसों को क्रिप्टो करेंसी में कन्वर्ट कर रहे हैं और एक तरह से ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट करने के लिए भी काम किया जा रहा है। भारत में क्रिप्टो करेंसी की स्थिति यह है कि भारत में बैंक में किसी भी रिजर्व बैंक ने किसी भी तरीके के क्रिप्टो करेंसी के लेन देन को वैलिड नहीं ठहराया है। लेकिन आप बहुत सारे ऐप देख रहे होंगे, जैसे चिंगारी ऐप है और एक बिटकॉइन ऐप है, तो ये सारे ऐप जो हैं ये आपको बिटकॉइन में निवेश करने के लिए उकसा जरूर रहे हैं। लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने साफ तौर पर घोषणा कर दी है कि भारत में क्रिप्टो करेंसी को कभी वैध नहीं किया जाएगा जब तक कि हम ये नहीं जान लें कि उसके फायदे क्या हैं और उसके नुकसान क्या है। इसके लिए उन्होंने अभी हाल ही में वर्ल्ड एक्सपो पे एक हैकाथन चलाने की भी बात की थी कि एक हैकाथन चलाया जाएगा और पता किया जाएगा कि क्रिप्टो करेंसी क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती। अब बात यह आती है कि सर हमारे एग्जाम में इससे जुड़े हुए क्वेश्चन कौन कौन से आ सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि बिटकॉइन क्या है। बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है, क्रिप्टो करेंसी हो गई। बिटकॉइन किस टेक्नोलॉजी पे काम करती है? बिटकॉइन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करती है। ऐसा कौन सा देश है जिसने सबसे पहले बिटकॉइन को लीगल टेंडर घोषित कर दिया है, यानी कि एक वैश्विक एक वैध मुद्रा घोषित कर दिया है। यूएस डॉलर वहां पे चलता है, लेकिन उसके अलावा उन्होंने इसको वैध मुद्रा घोषित कर दिया है, that is El Salvador. El Salvador के राष्ट्रपति कौन है? नाइब बुकेले। तो इन्होंने भाई बिटकॉइन के पीछे ये पूरी तरह से पड़ गए हैं और इवन मध्य अमेरिका स्थित एक देश एल सल्वाडोर ने दुनिया की पहली बिटकॉइन सिटी बनाने की भी बात की है, यानी पूरी तरीके से वहां पे बिटकॉइन में लेन देन होगा, आप बिटकॉइन में निवेश कर पाएंगे, आप बिटकॉइन में इस बच्चों के स्कूलों की फीस भर पाएंगे, सब कुछ आप बिटकॉइन में कर पाएंगे। नए शहर को ला यूनियन, जो कि आपका एल सल्वाडोर का एक शहर है, उसके पूर्वी क्षेत्र में विकसित करने का प्लान बनाया जा रहा है और इसके ऊपर कोई टैक्स भी नहीं लगेगा, वैल्यू एडेड टैक्स ही लगेगा केवल। अगर हम बात करें तो आईएमएफ ने अभी हाल ही में एल सल्वाडोर को बताया कि भाई आप गलत कर रहे हो, प्लीज इसको लीगल टेंडर घोषित मत करो, वरना आपके देश की हालत और ज्यादा खराब हो जाएगी, आप और कर्जे में फंसते चले जाओगे। आईएमएफ का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। वर्तमान समय में क्रिस्टालिना जॉर्जीवा जो है वो आईएमएफ की आपकी हेड है। आप मुझे बताते थे क्रिस्टालिना जॉर्जीवा किस देश से आती है?
क्रिस्टालिना जॉर्जीवा किस देश से आती हैं? कुछ दिन पहले ही मैंने आपको बताया, अभी मुझे लगता है दो दिन भी नहीं हुए होंगे बताए हुए। आईएमएफ ने बताया एल सल्वाडोर को भाई बिटकॉइन आप यूज ना करिए। अब प्रश्न ये आता है कि सर एल सल्वाडोर है कहां? तो ध्यान रखिएगा एल सल्वाडोर जो है ये सेंट्रल अमेरिका में है। कहेंगे सर नॉर्थ अमेरिका सुना था, साउथ अमेरिका सुना था, ये सेंट्रल अमेरिका कहाँ है? जाहिर सी बात है कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में है। प्रेसिडेंट कौन है? नायब बुकेले, मैंने अभी अभी बताया। राजधानी है सैन सल्वाडोर। आबादी कुछ खास नहीं है, हमारे कानपुर से भी मुझे लगता है कम होगी। कानपुर की आबादी कितनी है? 25 लाख। हाँ, पर कानपुर से थोड़ी ज्यादा है, यूपी से कम है, यूपी से तो बहुत कम है। तो 64.9 लाख आबादी है वर्ल्ड बैंक के मुताबिक। एल सल्वाडोर आप देख सकते हैं कि ये आपका पैसिफिक ओशियन है, ये आपके पैसिफिक ओशियन पे आप ऊपर जाएंगे तो ये आपका जो है ये आया एल सल्वाडोर, छोटा सा एक कंट्री है। बगल में हॉन्डुरस आपको मिलेगा। निकारा पढ़ने की कोशिश मत करिएगा, पिक्चर ब्लर है इसका। निकारागुआ है, ग्वाटेमाला यहां पर है और नीचे आपको कोस्टारिका मिलेगा। तो ये आपके जो है मनामा वगैरह ये सब आपको यहां पर ही देखने को मिलेंगे। तो El Salvador Gulf of Mexico के पास आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा कि ये कहां पर है, सेंट्रल अमेरिका में है। एल सल्वाडोर के बारे में बहुत सारी जानकारी जी। मैंने पूछा था कि क्रिस्टलिना जॉर्जीवा जो हैं वो किस देश की हैं? हो सकता है भाई बिटकॉइन इंडिया में आया और चल भी गया, अभी देखा जाएगा भाई कि नहीं, अभी आरबीआई ने एकदम स्ट्रिक्ट गाइडलाइन दी है कि भाई बिटकॉइन चलाना है कि नहीं चलाना वो हम डिसाइड करेंगे, आप डिसाइड मत करिए। हाँ, कई सारे प्लेटफॉर्म ऐसे हैं जो बिटकॉइन में निवेश करने की सुविधा आपको दे रहे हैं, आप बिटकॉइन में निवेश कर सकते हैं, बिटकॉइन खरीद सकते हैं, लेकिन फिर उसका क्या होगा पता नहीं। ये बहुत ही वॉलेटाइल होता है, अचानक इसके रेट बहुत डाउन भी होते हैं और बहुत तेजी से ऊपर भी जाते हैं। चलते हैं आगे। हाँ, नाई नाइजर ने अभी हाल ही में डिजिटल करेंसी ई नायरा लॉन्च की थी, ये बात सही है, ये नायरा की डिजिटल करेंसी है। देखिए डिजिटल करेंसी और क्रिप्टो करेंसी में थोड़ा सा डिफरेंस है। क्रिप्टो करेंसी जो है वो किसी भी आ, बीच में सेंट्रलाइज उसका एजेंसी नहीं होता, कोई उसको गवर्न नहीं करता क्रिप्टो करेंसी को, वो चल रही है, वो अब चार पांच कंप्यूटरों में सेव है, सब चल रहा है, वो सॉफ्टवेयर उसका अलग है, अलग ही तरह चले। डिजिटल करेंसी को होल्ड करते हैं लोग, जैसे आरबीआई कोई डिजिटल करेंसी लॉन्च करे तो वो लक्ष्मी नाम से एक लॉन्च करने वाले हैं, वो देखो कब आती है। तो फिलहाल ये डिजिटल करेंसी और क्रिप्टो करेंसी में थोड़ा सा अंतर है। डिजिटल करेंसी को एक सेंट्रलाइज गवर्नेंस गवर्नेंस या कोई ना कोई सेंट्रलाइज एजेंसी जरूर होल्ड करेगी, लेकिन क्रिप्टो करेंसी को कोई होल्ड नहीं करता। क्रिप्टो करेंसी मतलब चार पांच लोगों के बीच में चल रहा है, ठीक है, ये बात समझिए। बिल्कुल सही बताया है, बुल्गारिया। बुल्गारिया की राजधानी क्या है? सोफिया। और बुल्गारिया से जुड़ी हुई अभी एक और न्यूज आ गई है, इसीलिए मैं आपसे पूछ रहा था कि क्रिस्टालिना जॉर्जीवा किस देश की है, तो वो बुल्गारिया की है। तो 21 नवंबर 2021 को बुल्गारिया के राष्ट्रपति जो हैं वो एक बार फिर से दूसरे पांच वर्ष का कार्यकाल उन्होंने जीत लिया है। आइए ऑप्शन की बात करते हैं। Jonas Gahr Store, Jonas Gahr Store जो है ये नॉर्वे के हैं, ये नॉर्वे के पीएम है और एर्ना सोलबर्ग की जगह इन्होंने ली थी। सेंड्रा मैशन, अभी हाल ही में एक नया देश आया जिसको आजादी मिली, बारबाडोस, अंग्रेजों से आजादी मिली इसको आके आज। अब बारबाडोस की राष्ट्रपति बनाई गई है। अभी अली अहमद एक बार फिर से इथोपिया के राष्ट्रपति बना दिए गए हैं। 21 नवंबर 2021 को बुल्गारिया के राष्ट्रपति, जो तस्वीर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, इन्होंने दूसरे वर्ष का कार्यकाल जीत लिया है। बुल्गारिया के राष्ट्रपति हैं रोमन रादेव, 21 नवंबर 2021 को राष्ट्रपति चुनाव जीता है। 2022 के लिए औपचारिक रूप से फिर से नियुक्त किए गए हैं। रादेव चुनाव में अनास्तास गार्डीजी को हराया है, वायुसेना के पूर्व कमांडर है। बुल्गारिया जो है वो दक्षिण पूर्व यूरोप का एक देश है जिसकी राजधानी सोफिया है और इसी की है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। बुल्गारिया आप देखना चाहे तो देख सकते हैं, बुल्गारिया की राजधानी सोफिया हमने बता ही दिया, प्रेसिडेंट आपके रोमन रादेव हैं और करेंसी चलती है बुल्गारियन लेव। बुल्गारिया आप देख सकते हैं ये ब्लैक सागर के बगल में है, यानी कि काला सागर के बगल में है। बुल्गारिया एक बाल्कन कंट्री है। बाल्कन एक क्षेत्र है जहां पर बाल्कन माउंटेन फैला हुआ है, उस क्षेत्र को बाल्कन कंट्रीज कहा जाता है, जिसमें Bulgaria, Romania, Macedonia, Greece, Kosovo, बहुत सारे कंट्रीज जो है वो यहाँ पर आ जाते हैं। ये आपका बुल्गारिया है, आप देख सकते हैं कि बाल्कन माउंटेन जो है ये पूरे बुल्गारिया को कवर करता है, यानी कि बुल्गारिया जो है ये बाल्कन माउंटेन से ही बना है। इसी पर एक है डोपे माउंटेन, डोपे माउंटेन यहीं पर है, रीला माउंटेन आपका यहीं पर है और ये ब्लैक सागर के बगल में एक देश है। इसकी जो सबसे बड़ी रिवर है वो आपकी है इस्कुर नदी। इस्कुर नदी को बुल्गारिया की सबसे बड़ी नदी माना जाता है। इसके अलावा एक और फेमस नदी है मरिस्सा रिवर, आपका टुंझा रिवर, ये सारी आपको बुल्गारिया में देखने को मिलेंगी। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आपको एग्जैक्टली आइडिया लग नहीं पा रहा होगा कि बुल्गारिया है कहाँ। तो देखो भाई साहब, ये आपका अफ्रीका है, नीचे अफ्रीका के ऊपर आपका ये यूरोप है, यूरोप में ये आएगा काला सागर, काला सागर के बगल में ये आप देख रहे हो ना, ये आपका बुल्गारिया है। तो I think अब थोड़ा सा आपको सिचुएशन क्लियर हो गई होगी। ये ये कैस्पियन सागर है। अक्सर प्रश्न पूछा जाता है कि ब्लैक सी के आसपास कौन कौन से देश हैं, तो ब्लैक सी के आसपास आपको देखना है टर्की है, टर्की के बगल में बुल्गारिया है, बुल्गारिया के बगल में रोमानिया है, रोमानिया के बगल में आपको यूक्रेन मिलेगा, यूक्रेन के बाद आपको रशिया मिलेगा, रशिया के बाद आपको जॉर्जिया मिलेगा। तो इस तरीके से ये जो कंट्री है जिन्होंने ब्लैक सागर को घेर रखा है। ब्लैक सागर के पार्ट में ही एक है सी ऑफ अजोव, अजोव सागर है। यहीं पर अभी हाल ही में बुल्गारिया ने नाटो का एक सैन्य अभ्यास करवा दिया था और नाटो का सैन्य अभ्यास कराने की वजह से रशिया जो है वो नाराज हो गया था। नाटो की बात करें तो नाटो का जो गठन था वो 4 अप्रैल 1949 में हुआ था। नाटो का मुख्यालय कहां पर है? ब्रुसेल्स बेल्जियम में। अब आप मुझे बता, ये बता दो कि ब्रुसेल्स बेल्जियम तो आपने पढ़ लिया, नाटो में वर्तमान समय में कितने सदस्य देश शामिल है? यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो कि एक सैन्य संगठन है और यूरोपियन कंट्री ने मिलकर के सैन्य संगठन बनाया था कि अगर तुम हमारे में से किसी के ऊपर भी हमला करोगे तो पूरे के ऊपर हमला माना जाएगा। तो 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को इसका गठन किया गया था, ब्रुसेल्स बेल्जियम में। ये बताइए कि इसमें वर्तमान समय में कितने मेंबर हैं? How many member are in NATO? Very very good, there are thirty member in NATO. यहाँ पर वर्तमान समय में 30 मेंबर जो है वो नाटो है, नाटो में है। और मैसीडोनिया, मैसीडोनिया यही बगल में है, देखो मैसीडोनिया। मैसीडोनिया जो है वो नाटो का सदस्य बनने वाला सबसे नया देश है। नाटो का सदस्य बनने वाला सबसे नया देश है। नाटो में 30 देश हैं, याद रखिएगा। मैसीडोनिया नाटो का सदस्य बनने वाला सबसे नया देश है, याद रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़े। बुल्गारिया समझ में आ गया। बुल्गारिया की बात हमने क्यों की? बुल्गारिया की बात हमने इसलिए क्योंकि रोमन रादेव जो है वो एक बार फिर से आ गए और अभी हाल ही में अमेरिका ने इनको बहुत फटकारा, क्या आप थोड़ा कम बोला करो नहीं तो बहुत होके जाओगे। ऐसा क्या बोल दिया इन्होंने? क्रीमिया के खिलाफ थोड़ा सा कास्टिज्म को लेकर के, जातिवाद को लेकर के एक टॉन्ट दे दिया था, जिसके खिलाफ अमेरिका ने नाराजगी अभी हाल ही में जताई है। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने निम्न में से किसे सौर चक्र से सम्मानित किया है? तो देखिए 10 लोग हैं जिनमें से सौर चक्र से सम्मानित किए गए हैं, 10 सौर चक्र दिए गए हैं। तो ऑल ऑफ द अबव को सौर चक्र से सम्मानित किया गया है। राइट आंसर है कि ये मेजर विभूति शंकर डोंडियाल, नायब सूबेदार सोमवीर, मेजर महेश कुमार भूरे, इन सभी को हाल ही में सौर चक्र से सम्मानित किया गया है। और जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं ये हमारे अभिनंदन वर्धमान, जिनको अभी हाल ही में वीर चक्र प्रदान कर दिया गया। घोषणा पहले ही हो गई थी लेकिन प्रदान अभी किया गया है। राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने सशस्त्र बलों और अर्धसैनिक बलों के कर्मियों को वीरता पुरस्कार प्रदान किए हैं। इसमें एक मरणोपरांत सहित 2 कीर्ति चक्र, एक वीर चक्र जो कि अभिनंदन वर्धमान को मिला, 2 मरणोपरांत सहित 10 शौर्य चक्र प्रदान किए गए। तो ग्रुप कैप्टन पाकिस्तान में जो फाइटर जेट्स को पीछे धकेलने में और फिर खुद का फाइटर जेट जो है उनका पाकिस्तान में गिर गया था, अभिनंदन वर्धमान को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा वीर चक्र से सम्मानित किया गया था। किससे सम्मानित किया गया? वीर चक्र से सम्मानित किया गया। इसके अलावा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जम्मू कश्मीर में एक ऑपरेशन में आतंकवादियों को बेअसर करने वाले सैपर प्रकाश जाधव को वीरता पुरस्कार के कीर्ति शांतिकालीन वीरता पुरस्कार कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया, मरणोपरांत प्रदान किया गया है। विभूति शंकर दौंडियाल जो हैं उनको ऑपरेशन में उनकी भूमिका के लिए सौर चक्र मरणोपरांत दिया गया है। सूबेदार सोमवीर को मरणोपरांत सौर चक्र से सम्मानित किया गया है और मेजर महेश कुमार भूरे को भी सौर चक्र से सम्मानित किया गया है। अगर हम गैलेंट्री अवार्ड्स की बात करें तो भारत में 6 तरह के गैलेंट्री अवार्ड दिए जाते हैं, जिनमें से 3 आपके युद्ध काल के लिए दिए जाते हैं और 3 आपके शांति काल के लिए दिए जाते हैं। परमवीर चक्र भारत का सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार है, उसके बाद महावीर चक्र और उसके बाद वीर चक्र। इन 3 पुरस्कारों को युद्ध काल के लिए दिया जाता है, यानी कि जब युद्ध के सामने दुश्मन के सामने अदम्य साहस दिखाया जाता है तो ये पुरस्कार दिए जाते हैं। जबकि अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और सौर चक्र जो हैं ये आपके शांति काल के लिए हैं। ये कब आपके दिए जाते हैं? ये आपके शांति काल में दिए जाते हैं। परमवीर चक्र की बात की जाए तो अब तक आपके परमवीर चक्र जो है वो 21 लोगों को दिए जा चुके हैं। कितने लोगों को परमवीर चक्र मिला है अभी तक? 21 लोगों को दिया है। पहला परमवीर चक्र जो है वो आपका दिया गया था मेजर सोमनाथ शर्मा को। किसको दिया गया था? मेजर सोमनाथ शर्मा को। पहला परमवीर चक्र मेजर सोमनाथ शर्मा को 1947 में दिया गया था, जबकि 21वां परमवीर चक्र आपका दिया गया था विक्रम बत्रा को, कैप्टन विक्रम बत्रा को, अदम्य साहस के लिए, और उनको ये अवार्ड 1999 में मरणोपरांत ही दिया गया है।
अगर हम बात करें अशोक चक्र की, जो कि शांति काल का सर्वोच्च सम्मान है, तो ये अभी तक 90 लोगों को दिया जा चुका है और हमारी विडंबना यह है कि 90 में से 58 लोग जो हैं उनको मरणोपरांत दिया गया। एक बार यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया था कि कितने लोगों को अशोक चक्र मरणोपरांत दिया गया है, तो 58 लोगों को मरणोपरांत दिया गया है। अशोक चक्र सबसे पहला जो दिया गया था वो 3 लोगों को दिया गया था 1952 में, नर बहादुर थापा, तीनों के नाम आपको याद रखने होंगे, नर बहादुर थापा, बचित्तर सिंह, बचित्तर सिंह और आपके सुहास विश्वास, ये 3 लोगों को ये अवार्ड दिया गया था 1952 में। जबकि अभी हाल ही में आपको याद आएगा कि अशोक चक्र 2021 में किसको दिया गया है, एएसआई बाबूराम को। किसको दिया गया है? एएसआई बाबूराम को। उनकी एएसआई बाबूराम जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं, उनकी वीरता के लिए ये पुरस्कार अभी हाल ही में एएसआई बाबूराम को दिया गया है। ठीक है, परमवीर और महावीर बहुत कम दिया जाता है क्योंकि ये सबसे बड़ा गैलेंट्री अवार्ड है, सबसे बड़ा गैलेंट्री अवार्ड है। नर बहादुर थापा, बचित्तर सिंह, ये तीन अलग अलग नाम है। नर बहादुर थापा, बचित्तर सिंह और सुहास विश्वास, ये तीन अलग अलग नाम है, इनको याद रखिएगा। परमवीर चक्र के बारे में आप जितना पढ़ सके उतना ज्यादा पढ़ने की कोशिश करिए, क्योंकि इससे जुड़े हुए प्रश्न आते हैं कि मतलब इसका मेडल कैसा होता है, इसके मेडल में क्या बना होता है, इसका जो पट्टी होता है वो पर्पल कलर का होता है, अशोक चक्र ग्रीन कलर का होता है, एक लाइन होती है, इसमें दो लाइन होती है। तो ये सब अपना जीएस के सेक्शन पे आप इसे पढ़ लीजिएगा, इसे याद रखेंगे। ठीक है, हाँ, अल्ताफ हुसैन भट्ट को कीर्ति चक्र अवार्ड दिया गया था, वो भी अभी हाल ही में प्रदान किया गया। आगे चलते हैं, Tata literature life life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? तो हेमा मालिनी तो आपको पता ही है कि अभी हाल ही में इनको इंडियन पर्सनालिटी ईयर से, फिल्म पर्सनालिटी ईयर से सम्मानित किया गया। Anita Desai the right answer. Priyanka Mohite जो है इनको तेंजिंग नोर्गे, प्रियंका मोहिते को अभी हाल ही में तेंजिंग नोर्गे अवार्ड दिया गया था। प्रियंका मोहिते को जानते हैं, माउंटेनियर है तेंजिंग नोर्गे, और सबसे कम उम्र में पहले इन्होंने फतेह किया था। Tenzing Norgay national adventure award दिया गया, राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार दिया गया है Tenzing Norgay national adventure award. SV Saraswati को आपका दिया गया था Florence Nightingale award, Florence Nightingale award जो है वो भारत सरकार वाला तो अभी हाल ही में दिया गया। तो right answer is Anita Desai. तो अनीता देसाई को टाटा ने भारत की नामचीन लेखिका अनीता देसाई को 2021 के लिए Tata literature life time achievement award से सम्मानित किया है। और उनकी जो पुस्तकें हैं उनको नाम जरूर याद रखें, fire on the mountain, cry the peacock, a village boy the sea, the clear light of day and a Baumgartner's Bombay in custody की लेखिका भी है। अच्छा, गौर कर रहे हो, हिंदी में साहित्य ज्यादा नहीं लिखे जा रहे हैं, अंग्रेजी में ही साहित्य ज्यादा लिखे जा रहे हैं। इस बीच भारतीय कवि आदिल जूसावाला को कवि पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। इसमें कई सारे अवार्ड दिए जाते हैं, तो इसमें जो कवि अवार्ड दिया गया है वो आदिल जूसावाला को दिया गया है।
कई सारे पुरस्कारों की बात की जाए तो ये पूरा लिस्ट है इनका कि फर्स्ट बुक अवार्ड फिक्शन के लिए किसको मिला है, a death in Sonagachi by Rijula Das को मिला है। अब कोई पागल एग्जामिनर होगा तो इनमें से कोई भी पूछ सकता है। Tata literature live book of the year award fiction के लिए गया है Ashoka a Sutra by Irwin Allen Shelley. First book award non fiction की कैटेगरी में गया है landscape of loss the story of the an Indian drought by Kavita Iyer. Book of the year award non fiction की कैटेगरी में गया है born a Muslim some trust some truth about Islam in India by Ghazala Wahab. Pandemonium the great Indian banking tragedy by Tamal Bandyopadhyay, ये आपका दिया गया है business book of the year का अवार्ड। और अनीता देसाई के बारे में हम लोग बात कर ही लिया, उनको कौन सा मिला है, उनको जो मिला है आपका लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। कवि पुरस्कार किसको मिला है, आदिल जूसावाला को। ये इंपॉर्टेंट अवार्ड है, याद रखिएगा, लिटरेचर से संबंधित है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट अवार्ड, अवार्ड है जो शायद मुझसे मिस हो गया था, मैं पता नहीं कैसे ये मिस हुई न्यूज, कि इंटरनेशनल चिल्ड्रेन पीस अवार्ड दे दिया गया है, अंतरराष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार दिया गया है और इस बार ये भारत आया है। भारत के दो बच्चे हैं, विहान और नव अग्रवाल, दोनों ही आपके टीनेज ब्रदर हैं। इनको kids right international children peace prize Netherland के एम्स्टर्डम में दिया गया है और इन्हें ये प्राइज जो है वो कैलाश सत्यार्थी द्वारा दिया गया, जिन्हें 2014 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो Vihaan and Nav had developed a one step greener initiative, आपके जो भी कचड़े वगैरह हैं उसको रिसाइकिल करने के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। 2021 का अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार जाता है दो लोगों को, विहान और नव अग्रवाल। जबकि इससे पहले वाला यानी कि पिछला वाला जो आपका दिया गया था वो आपका दिया गया था सादत रहमान को, जो कि बांग्लादेश के रहने वाले हैं। ठीक है, ठीक है, इसको याद रखेंगे, विहान और नव अग्रवाल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भाई वीडियो आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो, 100 कर दो तब अगली न्यूज की तरफ जाऊंगा। अरे चिल्लाते चिल्लाते मेरा गला बैठ जाता है, लेकिन तुम लोगों को मेरे ऊपर तरस नहीं आता। दो डिसलाइक भी पड़े हैं, क्यों भाई? आगे बढ़ते हैं। अब कहीं जाइएगा नहीं, कुछ चीजें मैं आपसे पूछता हूं आज ही क्लियर पॉइंट रिटर्न फॉर्म में। अभी हाल ही में इंदिरा गांधी, अभी हाल ही में इंदिरा गांधी पीस अवार्ड दिया गया, किसको दिया गया? इंदिरा गांधी पीस अवार्ड किसको दिया गया? जो याद हो वो बताते जाना। अभी हाल ही में नेशनल बुक अवार्ड दिया गया, नेशनल बुक अवार्ड for fiction category, ये तो कल ही चर्चा की हम लोगों ने। ASSOCHAM award, ASSOCHAM award for digital finance या digital transaction for digital category भी आप इसे कह सकते हैं। इसके अलावा JCB prize in literature, JCB prize in literature, literature में जेसीबी साहित्य का जेसीबी प्राइज किसको दिया गया? हिंदी में बोलता रहता हूं, इंग्लिश में लिखता रहता हूं, बताइए। ये चार अवार्ड अभी हाल ही में बताइए। हाँ जी, ये 2021 का है। तो भाई ये जो है इंदिरा गांधी पीस प्राइज आपको दिया गया था, ये आपका दिया गया है प्रथम नाम की एक संस्था है उसको। किसको दिया गया? प्रथम। और प्रथम की जो हेड है वो है रुक्मणी बनर्जी। रुक्मणी बनर्जी जी को अभी हाल ही में आपका ईदान प्राइज भी दिया गया था। कौन सा प्राइज दिया गया था? ईदान प्राइज भी दिया जाएगा था, जो शिक्षा के क्षेत्र में दिया जाता है। नेशनल बुक अवार्ड अभी हाल ही में आपको दिया गया जैसन मोटे को। जैसन मोटे को अभी आपको याद है ना, hall of hell of a book के लिए, hell of a book, hell of book के लिए। और डिजिटल कैटेगरी में केवीजी बैंक को दिया गया है। किसको दिया गया है? केवीजी बैंक को, कर्नाटक पे आधारित एक बैंक है। जेसीबी लिटरेचर प्राइज दिया गया है एम मुकुंदम को, एम मुकुंदम को, एन मुकुंदन को। किसके लिए? दिल्ली ए सोलिलोकी के लिए, दिल्ली, उनकी पुस्तक दिल्ली ए सोलिलोकी के लिए, ठीक है। इसके अलावा अली हाल ही में बुकर प्राइज घोषित किया गया था। बताओ भाई बुकर प्राइज किसको दिया गया इस बार का? 2021 का बुकर प्राइज दिया गया है डैमन गलगुट को। किसको दिया गया है? डैमन गलगुट को। किस उपन्यास के लिए? द प्रॉमिस के लिए, उनकी उपन्यास द प्रॉमिस के लिए, ठीक है। अच्छा, नोबल इन लिटरेचर किसको दिया गया? साहित्य का नोबल इस बार किसको दिया गया? नोबल इन लिटरेचर ये किसको दिया गया? तो ये आपका दिया गया है अब्दुल रज्जाक गुरनाह को। कल ही मैंने कराया है तो आज इसको ज्यादा डिटेल में नहीं करते हैं, अब यहीं पर रोक देते हैं। अब्दुल रज्जाक गुरनाह को कल ही तो अवार्ड कराए हैं, ठीक है। हाँ, ये याद रखिएगा और शेयर करते रहिएगा भाई वीडियो को प्यार से, दुलार से, है ना, मजा आता है जब आप शेयर करते हो। जोरदार तरीके से शेयर करिए। तंजानिया के रहने वाले हैं, तंजानिया की राजधानी दोदोमा, सामिया सुलू अंसारी पहली महिला राष्ट्रपति बनी है वहां पर। हाल ही में किस राज्य को देश का सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य घोषित किया गया? क्या हुआ, बवाल क्या है सर? ये सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य, सर्वश्रेष्ठ गंगा शहर, ये सब क्या हो रहा है? देखो, हो कुछ नहीं रहा है। अभी हाल ही में नीति आयोग ने आपका कैटेगरी वाइज घोषित किया था, तो इंदौर सबसे स्वच्छ शहर घोषित हुआ था और सबसे स्वच्छ गंगा शहर जो है वो वाराणसी को घोषित किया गया था। अभी हाल ही में वर्ल्ड फिशरी डे मनाया गया। वर्ल्ड फिशरी डे यानी कि विश्व मास्की दिवस, यहां पर लिखा हुआ है विश्व मास्की दिवस। देखो आप लिखेगा, दिखेगा कितने लोगों को दिखाई दे रहा है कब मनाया गया, देखो यहां पर लिखा हुआ है, मिट गया थोड़ा सा।
ये लिखा हुआ है यहां पे देखो, ये लिखा हुआ है कितना, किस तारीख को मनाया गया है। भुवनेश्वर उड़ीसा में विश्व मास्की दिवस के अवसर पर एक प्रोग्राम हुआ जिसमें आंध्र प्रदेश को बेस्ट मेरीन स्टेट का दर्जा प्राप्त हुआ। तो right answer is Andhra Pradesh जो है वो बेस्ट मेरीन स्टेट यानी कि सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य घोषित किया गया। सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य जो है वो घोषित किया गया। 21 नवंबर को आपका विश्व मास्की दिवस मनाया गया, यानी कि विश्व मत्स्य दिवस मनाया गया। अच्छा, इसके अलावा एक और होता है, एक और डे होता है, वो आपको पता होना चाहिए, national fish farmers day. National fish farmers day कोई बता सकता है ये कब मनाते हैं? राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस ये आपका प्रत्येक वर्ष 10 जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 10 जुलाई को मनाया जाता है। तो अभी हाल ही में क्या हुआ भाई साहब कि केंद्र ने रविवार को तेलंगाना को अंतर्देशीय मत्स्य पालन में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य चुना, है ना, best performing state in inland fisheries, क्योंकि तेलंगाना के पास समुद्र नहीं है, तो वहीं जो नदियां वदियां हैं उनके पास कावेरी कृष्णा जो भी है उसमें अपना काम चला रहे हैं वो, जबकि आंध्र प्रदेश के पास आपका समुद्र है, तो समुद्र में सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य घोषित किया गया। उड़ीसा के बालासोर को सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला घोषित किया गया। नोट कर लेना, ये कुछ भी पूछा जा सकता है। उड़ीसा के बालाकोर बालासोर को बेस्ट मरीन डिस्ट्रिक्ट घोषित किया गया, जबकि मध्य प्रदेश के बालाघाट को अंतर्देशीय मत्स्य पालन में, यानी कि जहां पर आपका समुद्र नहीं है, मध्य प्रदेश में भी समुद्र नहीं है, तो इसको internal inland best marine district घोषित किया गया बालाघाट को। इसके अलावा सर्वश्रेष्ठ पहाड़ी और पूर्वोत्तर राज्य का पुरस्कार किसको दिया गया है? त्रिपुरा को दिया गया। और असम के बोगाई गांव को इसी श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार दिया गया, यानी कि best hill and north eastern state is a Tripura and best hill and north eastern city is a Bongaigaon is Assam. अच्छा, बोंगाई गांव में अभी हाल ही में ये चर्चा में था, क्यों चर्चा में था बता सकते हो? आ गया समझ में? कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, अभी हाल ही में आपके दो बीच ऐसे थे जिनको ब्लू फ्लैग प्रमाणन दिया गया। क्या दिया गया? दो ब्लू फ्लैग प्रमाणन दिया गया है। टीम ब्लॉक कीर्ति गुप्ता, शिवराजपुर, द्वारिका गुजरात, गोगला दीव, कप्पड़ केरला। ये आपको कैसे याद करना है? आपके आठ जो हैं ऐसे बीच हैं जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दिया गया था। दो अभी हाल ही में दिए गए हैं। एक है आपका कोवलम, कोवलम आपका कहां पर है? तमिलनाडु में है। इसके अलावा एक और है आपका, वो है ईडन। ईडन आपका कहां पर है? ईडन आपका पुडुचेरी में है। इन दो बीच को भी अभी हाल ही में प्रोवाइड कर दिया गया, ठीक है। अरे यार इसको ब्लॉक करो भाई कीर्ति को।
<laughs> अरे पागल हो गई, लड़की नहीं है लड़का है, लड़की लड़की के भेष में आया है। चलो तो शिवराजपुर द्वारिका गुजरात, चलो ध्यान ना दो, पढ़ाई करो, कमेंट ऑफ कर लो अपने अपने, सिर्फ पढ़ाई करो अभी, क्योंकि करंट में कुछ भी मेरे दिमाग से मिस हो जाएगा तो आपका छूट जाएगा। द मैग्निफिसेंट एट यानी शिवराजपुर आपका कहां पर है? गुजरात में है। घोघला कहां पर है? दीव में है। ऐसे याद करना, नीचे आते जाना, गुजरात पे पकड़ो, फिर गुजरात के नीचे आओ दीव में मिलेगा, फिर कप्पड़ केरला में मिलेगा, फिर नीचे आओ इधर आपका कर्नाटक पहुंचोगे तो कर्नाटक में कासरगोड और पुदुबादरी मिलेगा, फिर ऊपर पहुंचो तो आपको गोल्डन बीच मिलेगा उड़ीसा में, आंध्र प्रदेश में रुशिकोंडा मिलेगा, फिर आपको यहां पर पहुंचना है उड़ीसा में तो गोल्डन बीच आपको मिलेगा। इसके अलावा अंडमान और निकोबार में भी एक है राधानगर। तो आपकी बार प्रश्न इस तरह के पूछे जा रहे थे कि ये बीच कहां पर है, तो इन बीच के नाम आपको याद रखने हैं। अब भारत में कुल कितने ब्लू फ्लैग सर्टिफाइड बीच है, बीच हैं? दस हैं, दो और सर्टिफाइड बीच होने वाले हैं, लेकिन अभी सर्टिफिकेशन मिला नहीं है, तो सर्टिफिकेशन मिल जाएगा, आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश अभी हाल ही में चर्चा में क्यों रहा? स्टेट गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में वाईएसआर जगन्ना कॉलोनी जो है वो प्रोजेक्ट को लॉन्च किया था। आंध्र प्रदेश की बात हम लोग क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये best marine best marine state के रूप में चुना गया है, यानी कि बेस्ट समुद्री, सबसे आ, सबसे अच्छा समुद्री राज्य के रूप में चुना गया, सबसे समुद्री राज्य के रूप में चुना गया। वाईएसआर जगन्ना कॉलोनी प्रोजेक्ट है इंडिया की पहली first government run ambulance network for animals, ये आपके आंध्र प्रदेश ने शुरू की थी। चौथा स्कीम, इसमें पिछहत्तर हजार रुपए उन महिलाओं को दिए जा रहे थे जो 45 साल से 60 साल के बीच की थी। आंध्र प्रदेश सरकार ने अभी हाल ही में वाईएसआर संपूर्ण पोषण स्कीम शुरू की थी, गर्भवती महिलाएं और वो महिलाएं जो स्तनपान करा रही हैं अपने बच्चों को। आंध्र प्रदेश कैबिनेट क्लियर्स ने प्रपोजल अभी हाल ही में विशाखापट्टनम, अमरावती, कुर्नूल आंध्र प्रदेश में तीन राजधानियां हैं। सीएम जगनमोहन रेड्डी ने अभी हाल ही में वाईएसआर आरोग्य श्री नाम की एक स्कीम एलुरु आंध्र प्रदेश में शुरू की थी। एपी सीएम ने लॉन्च किया था 6,318 करोड़ रुपए का जगन्ना अम्मावडी स्कीम। पहले बार विजाग यानी कि विशाखापट्टनम ने 14 ग्लोबल हेल्थ केयर समिट का उद्घाटन करवाया था और देश की पहली जो फ्रूट ट्रेन चलाई गई थी वो आपके आंध्र प्रदेश से ही चलाई गई थी दिल्ली के लिए। आंध्र प्रदेश की बात करें तो वर्तमान समय में चीफ मिनिस्टर है यदगुरी संदनीति, यदगुरी संदनीति जगनमोहन रेड्डी। टीम से जो भी है, अरे सत्यंग आप हो ना, सत्यंग इसको ब्लॉक कर दो, बच्चे परेशान हो रहे हैं, जो भी है उसको ब्लॉक कर दो। गवर्नर जो है वो विश्वभूषण हरिचंदन है। स्टेट बर्ड जो है वो इंडियन रोलर है और स्टेट एनिमल जो है वो ब्लैक बक है। स्टेट ट्री जो है वो नीम का ट्री है। कुचिपुड़ी बोरा बराकथा और बुट्टा बोमालू प्रमुख स्टेट डांस है। नागार्जुन सागर याद रखिएगा, नागार्जुन सागर श्रीशैलम जो है on the basis of area Bharat का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है, लेकिन भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क जो है वो हिमिस है, याद रखना, हिमिस आपका जम्मू कश्मीर में है। पॉपी कोंडालू रोला ये नेशनल पार्क है। आपके लोकसभा में 25 सीटें, राज्यसभा में 11 सीटें। स्टेटहुड 1 नवंबर 1956 को आंध्र प्रदेश पूर्ण राज्य का दर्जा पाया था। टोटल 13 डिस्ट्रिक्ट है, टोटल 13 डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। और चीफ जस्टिस जो है वो है अरूप कुमार गोस्वामी, यानी कि आपके जो आंध्र प्रदेश के नए चीफ जस्टिस बनाए गए हैं वो है अरूप कुमार गोस्वामी। आप लोग ध्यान मत दो, आप लोग सीधे कम, आप पढ़ो, आप मुझे लग रहा है आप डिस्टर्ब हो रहे हैं तो मुझे लग रहा है पूरी क्लास ही डिस्टर्ब हो गई, तो मैं पढ़, मेरा पढ़ाने में मन नहीं लग रहा। हाँ लद्दाख में है, वेरी गुड, लद्दाख में है, बहुत बढ़िया, ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ ठीक। आगे बढ़ते हैं। आगे आप देखो कितनी अच्छी इंपॉर्टेंट न्यूज लेकर के आया हूं, इसको सुनो। इंदौर के पाताल पानी रेलवे के स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? तो इस स्टेशन का नाम टाट्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया जाएगा। कमेंट ऑफ करो, केवल सुनो, कोई कमेंट ऑफ एकदम ऑफ कर दो, कोई कमेंट ना देखो। इंदौर में पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? What will the renamed as a Patal Pani railway station in Indore? तो इसका नाम कर दिया जाएगा तात्या मामा रेलवे स्टेशन। अच्छा ये बताओ वाकई में कितने लोगों को पता है कि टाट्या मामा कौन है? मैं आपको लिटरली बताऊं, मुझे भी नहीं पता था कि तात्या मामा कौन है। तो ये है टाट्या मामा, इनका नाम टाट्या मामा है। और ये एक दशक के दौरान, मुझे याद नहीं आ रहा है, उस टाइम ये बहुत ही फेमस डकैत हुआ करते थे। सत 1878 से लेकर अठारह सौ नवासी के दौरान भारत में बहुत ही सक्रिय डकैत थे। इनका नाम टांटिया भील या टाटिया मामा भी था। एक्चुअल में ये मध्य प्रदेश में भील जनजाति से आते थे। इनका जन्म 1840 के करीब मध्य प्रदेश के खांडवा में हुआ था। टांटिया भील का असली नाम टुंडरा भील भी था। वो एक ऐसे योद्धा थे जिसकी वीरता को देखते हुए अंग्रेजों ने उन्हें इंडियन रॉबिन हुड का नाम दिया था। देश की आजादी के जननायक और आदिवासियों के हीरो टांटिया भील की वीरता और अदम्य साहस से प्रभावित होकर तात्या टोपे ने उन्हें गुरिल्ला युद्ध में पारंगत बनाया था और उसके बाद उनका नाम तात्या मामा हो गया था। टाटिया भील जो है ये अंग्रेजों से लूटपाट करते थे, उनसे चीजें ले लेते थे और आदिवासियों में बांटते थे और एक तरह से अपने लिए कुछ नहीं करते थे लेकिन समाज के लिए बहुत कुछ करते थे। तो आज भी जो भील जनजाति है उसमें कई घरों में टाटिया भील को पूजा जाता है। बाद में अठारह सौ नवासी के करीब इनको जो है वो फांसी दे दी गई थी और उनके जो शरीर है, इनका जो शव था उसको पाताल पानी रेलवे स्टेशन के पास फेंक दिया गया था, जहां पर आज भी इनकी समाधि बनी हुई है। और भारतीय रेलवे की हर ट्रेन जो मध्य प्रदेश के पाताल पानी रेलवे स्टेशन से गुजरती है, इनके सम्मान में आज भी पाताल पानी रेलवे स्टेशन पर कुछ देर के लिए हर भारतीय ड्राइवर जो है उसको इंस्ट्रक्शन है कि आपको वहां पर थोड़ी देर के लिए ट्रेन रोकनी है।
ताकि इनके बारे में लोगों को पता चल सके। तो ये अच्छी बात है, थोड़ा सा अच्छा लगा मुझे कि पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर तात्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया जाएगा। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश का ही एक हबीबगंज रेलवे स्टेशन है, उसका नाम बदलकर रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया। फैजाबाद जंक्शन का नाम जो कि उत्तर प्रदेश में, उसका नाम अयोध्या कैंट कर दिया गया है। तो ये थोड़ा सा आपको याद रखना है ये सारी चीजें। हाँ जी, तो अब आपको पता चलेगा टांट्या भील कौन थे, हाँ, इनके बारे में पढ़िएगा, अच्छा लगेगा आपको। 22 नवंबर को बच्चों के लिए भारत की पहली वर्चुअल साइंस लैब किसने लॉन्च की है? तो 22 नवंबर को भारत के बच्चों के लिए डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने वर्चुअल साइंस लैब लॉन्च की है। इस लाइन साइंस लैब का मतलब एक तरह का पोर्टल है, इसका वर्चुअल साइंस लैब है, इसमें कैड वगैरह की डिजाइनिंग वगैरह है काफी। तो उसमें क्या करना है कि जो 6 से लेके 12 कक्षा के बच्चे हैं, कक्षा 6 से लेके 12 तक के जो बच्चे हैं, वो अलग-अलग देश, अलग-अलग देश के जो विभिन्न साइंटिस्ट हैं उनसे जुड़ पाएंगे, उनसे बातचीत कर पाएंगे, उनको मैसेजेस वगैरह कर पाएंगे, ताकि अगर उनकी कोई शंका है तो उनका समाधान जो है वो साइंटिस्ट कर सकें। तो केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने 22 नवंबर 2021 को जिज्ञासा कार्यक्रम के तहत, तो इसको याद रखिएगा, जिज्ञासा कार्यक्रम जो है वो सीएसआईआर द्वारा चलाया जा रहा है, council of scientific and industrial research, जो centre for scientific and industrial research CSIR द्वारा चलाया जा रहा है, और ये देश की पहली वर्चुअल लैब है जिसका शुभारंभ जिज्ञासा कार्यक्रम के अंदर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किया है। इसके पीछे जो आपका टारगेट स्टूडेंट है वो कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12 तक है, इसको याद रखें। नवंबर 2021 को कर्नाटक को हराकर सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किसने जीती है? तो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी देखें तो ये बीसीसीआई ने शुरू की थी, उनका खुद का एक स्टेट वर्जन है, और इस बार ये ट्रॉफी जो है वो तमिलनाडु ने एक बार फिर से जीत ली है। एक बार फिर से मतलब पिछली बार भी ये ट्रॉफी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है वो कर्नाटक तमिलनाडु ने ही जीती थी। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी को SMAT भी कहते हैं, स्मैट भी कहते हैं। तो स्मैट जो है ये 2006 से शुरू हुई थी, इसमें कुल 38 टीमें भाग लेती हैं। कितनी टीमें भाग लेती हैं? 38 टीमें जो है वो इसमें भाग लेती हैं, इसको याद रखिएगा। और अगर हम बात करें तो क्रिकेट में तमिलनाडु ने 22 नवंबर 2021 को कर्नाटक को हराकर सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीती है। तमिलनाडु ने अपना तीसरा सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीता है और इस तरीके से अब तक सबसे ज्यादा जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीती है वो तमिलनाडु ने जीती है। तो फाइनल दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में खेला गया, जिसे फिरोज शाह कोटला स्टेडियम भी कहा जाता था, उसका नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है। शाहरुख खान को मैन ऑफ द मैच चुना गया है। तमिलनाडु को 10 लाख रुपए नगद पुरस्कार मिलेगा, जबकि कर्नाटक को 5 लाख रुपए का नगद पुरस्कार मिलेगा। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की बात की जाए तो मैंने जैसा बताया कि इसमें 38 टीमें खेलती हैं। सबसे ज्यादा रन केदार देवधर ने बनाए हैं, बड़ौदा से 2215 रन है। ट्वेंटी ट्वेंटी फॉर्मेट में ये ट्रॉफी होती है। और पीयूष चावला जो उन्होंने सबसे अधिक विकेट लिए हैं गुजरात की तरफ से, 85 विकेट अभी तक लिए हैं। पहला एडिशन 2006 में हुआ था, अभी 2021 में इसका एडिशन हुआ। इसके अलावा कुछ और ट्रॉफी हैं जो आपको चर्चा में रहती हैं, उनको ध्यान में रखना है।
2020-21 में भी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है वो आपकी तमिलनाडु ने ही जीती थी। तब तमिलनाडु ने किसको हराया था? बड़ौदा को हराया था। मान लो पुराना Current Affairs पूछ लिया तो याद रहना चाहिए। अच्छा, एक और ट्रॉफी होती है, वो होती है रणजी ट्रॉफी। रणजी ट्रॉफी जो है ये थोड़ा सा टेस्ट के फॉर्मेट में चलती है। इसमें आपकी 38 टीमें होती हैं और ये देश की सबसे पुरानी ट्रॉफी है। ये 1934-35 में शुरू की गई थी, 1934 से लेकर 35 में शुरू की गई थी। उन दो हज़ार उन्नीस बीस में, दो हज़ार उन्नीस बीस में ये ट्रॉफी जो जीती है वो सौराष्ट्र ने जीती थी, यानी कि करंट चैंपियन आप कह सकते हैं सौराष्ट्र ने जीती थी। और सबसे अधिक बार किसने जीती है? बॉम्बे ने अब से अब तक सबसे अधिक बार ये ट्रॉफी जीती है। 41 बार सबसे ज्यादा बॉम्बे ने जीती है, जिसे मुंबई भी आप कह सकते हैं। 2018-19 में ये जो ट्रॉफी हुई थी, 2020-21 में हुई नहीं, तो ये विदर्भ ने जीती थी। 2000 पुराना भी पूछ सकता है तो याद रखिए, 2018-19 में विदर्भ ने जीती थी, हालिया चैंपियन सौराष्ट्र है। इसके अलावा एक और विजय हजारे ट्रॉफी होती है। विजय हजारे ट्रॉफी जो है इसे वनडे रणजी ट्रॉफी भी कहा जाता है। तो विजय हजारे ट्रॉफी जो है इसे वनडे रणजी ट्रॉफी भी कहा जाता है। तो ये कंफ्यूज मत होइएगा, one day Ranji trophy is a Vijay Hazare trophy. तो वनडे रणजी ट्रॉफी वर्तमान समय में 2020-21 में ये किसने जीता है? 2020-21 में ये आपका जीता है मुंबई ने। मुंबई ने आपका यूपी को हराया, इसमें मुंबई ने आपका यूपी को हराया था। इसमें भी आपकी 38 टीमें होती हैं, सभी में 38 टीमें हैं ऑलमोस्ट। ये सारे के सारे जो हैं एक तरह का आप देख सकते हैं, एक टी ट्वेंटी फॉर्मेट हो गया तो आप ये कह सकते हैं कि वो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी हो गई, एक वनडे इंटरनेशनल फॉर्मेट हो गया तो वो विजय हजारे ट्रॉफी हो गई, और एक आपका टेस्ट फॉर्मेट हो गया तो वो रणजी ट्रॉफी हो गई। तो आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं, ठीक है। हाँ, आगे चलते हैं। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने, वाह बढ़िया महाकाल क्या बात है, आज तुम एकदम कायदे के कमेंट कर रहे हो। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने विषय वस्तु आधारित टूरिस्ट सर्किट ट्रेन शुरू करने की घोषणा की है। तो यह है भारत गौरव ट्रेन। देखिए आपने सुना होगा रामायण सर्किट शुरू कर रहे हैं, बुद्ध सर्किट शुरू कर रहे हैं, इवन सिख सर्किट शुरू कर रहे हैं। तो अब क्या होगा, एक योजना बना करके दे दी है कि भाई ये रहा आपका भारत गौरव ट्रेन प्लान रहेगा। इसमें रेलवे अधिकारी अपने हिसाब से किसी भी तरीके के उनको लगता है कि इसमें टूरिज्म ज्यादा होता है, केदार सर्किट या कुछ भी सर्किट वो अपने हिसाब से शुरू करना चाहते हैं, तो उन सभी का नाम वो भारत गौरव ट्रेन के जरिए चलो शुरू करेंगे। तो भारत गौरव ट्रेन क्या होगी, भारत गौरव ट्रेन में 20 डब्बे होंगे और 14 से 20 डब्बे इसमें रहेंगे, 2 एसएलआर वैन रहेंगे और एक तरह के आपके सभी सर्किट को कवर करने की इसमें कोशिश की जाएगी। तो ये जो आईआरसीटीसी है या रेलवे है वो मिल करके इस योजना को चलाएंगे। तो भारत गौरव ट्रेन याद रखिएगा, वर्तमान समय में रेल मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव, भारत गौरव ट्रेन का संबंध जो है वो आपका किससे है, वो जो भी ऐसे धार्मिक टूरिस्ट प्लेस होते हैं उनसे संबंधित है। 23 नवंबर 2021 को एसडीजी अर्बन इंडेक्स और डैशबोर्ड का उद्घाटन किसने किया? तो नीति आयोग ने एसडीजी इंडेक्स जारी किया, एसडीजी अर्बन इंडेक्स जारी किया, यानी कि जो शहरी क्षेत्र हैं उनमें कौन से ऐसे शहर हैं जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को पाने में आगे की ओर चल रहे हैं। तो इसका उद्घाटन किया है नीति आयोग ने। और इसमें क्या बताया गया ध्यान से सुनिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट इंडेक्स होने वाला है। नीति आयोग ने तीस, 23 नवंबर 2021 को एसडीजी अर्बन इंडेक्स और डैशबोर्ड का उद्घाटन किया है।
सूचकांक जो है वो भारत और जर्मन विकास सहयोग की छाया में बनाया गया है। शिमला जो है वो टॉप पर आया है, टॉप टेन अर्बन एरिया जो है वो शिमला है, फिर उसके बाद कोयम्बटूर है, फिर आपका चंडीगढ़ है। तीन याद रखिए, शुरू के तीन ये जो है वो एसडीजी इंडेक्स पे टॉप पे आए हैं, शहरी क्षेत्र बात की जा रही है। जबकि एसडीजी इंडेक्स ओवरऑल देखा जाए तो उसमें केरला टॉप पर है, और SDG index on the gender equality देखा जाए तो उसमें छत्तीसगढ़ टॉप पर है। फरीदाबाद जो है ये टॉप बॉटम में है, मतलब ये बॉटम वाले हैं, तो बॉटम में देखा जाए तो मेरठ जो है उत्तर प्रदेश का और धनबाद झारखंड का, ये सबसे नीचे रहे हैं, सबसे नीचे मेरठ और धनबाद रहे हैं। यहाँ पर एसडीजी इंडेक्स के नाम पर कोई काम नहीं हो रहा। एसडीजी तो आप जानते ही क्या होते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। पेरिस जलवायु समझौते के अंतर्गत सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अपनाए गए थे, जिनको हर किस कीमत पर दो हज़ार तीस तक पाने की कोशिश करनी है हर देश को। अब बारी है आज के वन लाइनर की। आज के वन लाइनर में हाल ही में किस देश ने दुनिया के पहले बिटकॉइन सिटी बनाने की घोषणा की है? El Salvador. Tata literature life time achievement पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? अनीता देसाई। हाल ही में राष्ट्रपति कोविंद ने किसे सौर चक्र प्रदान किए हैं? तो मेजर भूपति शंकर डोंडियाल, नायब सुबेदार सोमवीर सिंह और मेजर महेश कुमार पूरे। देश का सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य किसे घोषित किया गया है? आंध्र प्रदेश को। और इंदौर के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? टाट्या मामिया रेलवे स्टेशन। बाईस नवंबर को बच्चों के लिए भारत की पहली वर्चुअल साइंस लैब किसने लॉन्च की? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। और इक्कीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को बुल्गारिया के राष्ट्रपति के रूप में कौन चुने गए? रुमेन रादेव। नवंबर दो हज़ार इक्कीस में कर्नाटक को हराकर सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किसने जीती है? तो तमिलनाडु। आज के आज इंपॉर्टेंट Current Affairs थे खरे बहुत सारे। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने विषय वस्तु और आधारित टूरिस्ट सर्किट ट्रेन का उद्घाटन किया है, उसका नाम क्या रखा गया है? भारत गौरव ट्रेन। और एसडीजी अर्बन इंडेक्स में टॉप पर कौन रहा? शिमला। लास्ट में कौन रहा? धनबाद। इसके अलावा एक और इंटरनेशनल चिल्ड्रेन पीस अवार्ड का घोषणा किया गया, किसको मिला है? दो लोगों को मिला है, नाम बताओ उनके। आज बताया ना, इंटरनेशनल अंतरराष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार किन दो लोगों को दिया गया, उनके नाम बताइए। क्या बात है, बहुत अच्छी बात है। नहीं यार वो लेट इसलिए हो गया आज, थोड़ा सा आंख प्रॉब्लम कर रहा है मेरा, तो मैंने कहा थोड़ा आज छुट्टी है, आज आराम से कराता हूँ इसको। हाँ, विहान और नव अग्रवाल दोनों भाई भाई हैं, विहान एंड नव अग्रवाल, तो इसको थोड़ा सा आप याद रखिएगा। आगे चलते हैं। कल मैंने आपसे पूछा था कि तुगेला इनमें से किसका उदाहरण है, तो तुगेला एक टाइप का झरना है और राइट आंसर महाकाल का सत्रह लाइक थे। तो दक्षिण अफ्रीका में कुजलू नेटाल प्रांत में रॉयल नेशनल पार्क के ड्रैंकन्सबर्ग में स्थित मौसमी झरनों का एक परिसर है, उसे ही टुगेला कहा जाता है और इसको दुनिया के सबसे ऊंचे झरने के रूप में भी जाना जाता है। लेकिन वेनेजुएला का एंजल फॉल्स के बाद ये दुनिया का दूसरा सबसे ऊंचा झरना है। इसकी ऊंचाई नौ सौ अड़तालीस मीटर, सबसे ऊंची धारा चार सौ ग्यारह मीटर की है। इसमें कुल पांच धाराएं हैं। वेरी गुड, जय महाकाल। एक और प्रश्न आर्ट एंड कल्चर से, यह मंदिर गुजरात के कवि कंबोई में स्थित 150 साल पुराना मंदिर है। यह एक तरफ अरब सागर और दूसरी तरफ कैम्बे की खाड़ी से घिरा हुआ है। यहां मौजूद शिवलिंग को केवल कम ज्वार भाटा के दौरान ही आप देख सकते हैं। उपर्युक्त विवरण में किस मंदिर की बात की जा रही है? सोमनाथ मंदिर, पंबवेश्वर महादेव मंदिर, द्वारिकाधीश मंदिर या नागेश्वर मंदिर? आपको बताना है, बताइए। ठीक है, तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा अपना। और पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं, मैं देखता हूं, मैं नहीं फिर नहीं डाली है, मैं टीम से फिर बोलता हूं कि वो आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में पीडीएफ प्रोवाइड कर दे। थोड़ी देर में डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी। और बाकी रीजनिंग बाय Rahul Mishra के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, उस पर भी आपको मिल जाएगी। दीक्षा जो है वो थोड़ा सा मदद करती है इस मामले में हमारी। थैंक यू दीक्षा, है ना। चलो बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना।